दोस्तों, आप सभी ये जानते ही होंगे कि तकरीबन हर डेढ़ साल बाद हमारा चांद हमारे सूरज को पूरी तरह ढक लेता है, जिसे सूर्य ग्रहण या solar eclipse कहा जाता है। पर आप ये नहीं जानते होंगे कि सूर्य ग्रहण होने के साथ ही होती हैं कई अद्भुत और अजीबोगरीब चीजें। आइए जानते हैं पांच ऐसी ही चीजों के बारे में। आप देख रहे हैं fact genie. दुनिया भर के जानवर और पक्षियां बहुत चक्के रह जाते हैं। हम इंसान हैं और हमें सूर्य ग्रहण की तारीख और उसका असर पता होता है, पर जानवर जो कि सूर्य की रोशनी पर निर्भर होते हैं वो सूर्य ग्रहण की वजह से कंफ्यूज हो जाते हैं। कई जानवर रात को सोते हैं और कई दिन में, पर सूर्य ग्रहण में दिन कुछ मिनटों के लिए रात बन जाता है और फिर से कुछ ही मिनटों में दिन निकल आता है। ये चीजें जानवरों को चौंका देती है और वो कंफ्यूज हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो कई बार खूंखार, परेशान या फिर डरे डरे से हो जाते हैं। पुराने दस्तावेजों के अनुसार पंद्रह सौ साठ में एक ऐसे ही सूर्य ग्रहण के दौरान सारे पक्षी आकाश से गिर गए थे क्योंकि वो अचानक आए अंधेरे से डर गए थे। नंबर चार, पूर्ण सूर्य ग्रहण में आप दिन में भी तारे देख सकते हैं। आप ये तो जानते ही होंगे कि तारे आकाश में हर समय मौजूद होते हैं, पर दिन में सूर्य की रोशनी की वजह से हमें दिखाई नहीं पड़ते। तो सूरज के पूरे रूप से ढक जाने के कारण ये तारे आकाश में फिर से देखे जा सकते हैं और यहाँ तक कि हमारे आसपास के ग्रह मरकुरी, वीनस और जुपिटर भी नंगी आंखों से देखे जा सकते हैं। नंबर तीन, सूर्य ग्रहण की वजह से धरती के वातावरण पर बहुत असर होता है। कई जगह का तापमान बड़ी तेजी से गिरता जाता है और ये तापमान की गिरावट तो कभी-कभार बीस डिग्री तक होती है। इसी के साथ ही साथ धरती की कई जगहों पर बादलों की हलचल भी बढ़ जाती है। नंबर दो, सूर्य ग्रहण के साथ ही बदल जाते हैं फिजिक्स के कुछ नियम, जैसे कि ग्रहण के साथ ही कम हो जाता है धरती का गुरुत्वाकर्षण यानी कि ग्रेविटी। कई साइंटिस्टों द्वारा ये नापा गया है कि सूर्य ग्रहण के दौरान पेंडुलम आम समय से ज्यादा तेजी से घूमने लगता है, जो इस बात का पूरा संकेत है कि वो कम ग्रेविटी यानी गुरुत्वाकर्षण महसूस करने लगता है। पर आखिर ये होता क्यों है, इस बात की पुष्टि अभी तक नहीं की जा सकी है। नंबर एक, सूर्य ग्रहण के साथ ही एक प्रक्रिया चालू हो जाती है जिसे शैडो डांस कहा जाता है। अगर आप सूर्य ग्रहण के ठीक पहले से किसी पेड़ की परछाई को देखना चालू कर देंगे तो ग्रहण होते ही उसकी परछाई लेफ्ट, राइट, ऊपर नीचे घूमना चालू कर देगी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सूर्य ढकने से पहले एक छोर से थोड़ी ज्यादा लंबी होती है और एक छोर से बहुत ही छोटी। तो दोस्तों, ये थी कुछ अद्भुत चीजें जो साइंटिफिक तरीके से महसूस की जा सकती हैं। क्या आपने कभी सूर्य ग्रहण देखा है या फिर आप सूर्य ग्रहण से जुड़ी ऐसे किसी फैक्ट, विश्वास या अंधविश्वास को जानते हैं तो हमें भी कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही अद्भुत वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप देख रहे हैं fact genie.